Hello students, how are you all? Hope you all are fit and fine at your home. This is Poonam, your math teacher. Welcome to my channel. तो आज की वीडियो में हम करने जा रहे हैं, Comparing Quantity Exercise 8.1. ओके, तो इसका first question हमने लिया है, इन्प्रोडक्शन में अल्रड़ी आपसे डिस्कस कर चुकी हुँ वीडियो में और अगर आपने नहीं देखा है, तो उसके लिए में आपको उसके last at screen में वो मिल जाएगा, आप उसमें जाके देख सकते हैं, ठीके? तो question number 1 हमारा यहाँ पर है, find the ratio of the following, आपको ratio find out करना है, ratio क्या होता है, ratio किस तरीके से find करते ही, मैं आपको सब कुछ डिस्कस कर चुकी हुँ, तो आप से बूरा है कि आपने ratio find करना है, कैसे करेंगे, ratio के लिए आपको जिसका ratio find out करना है, उसका एक पार्ट में आपको लिखा हुआ है, speed of cycle 15 km per hour to the speed of scooter 30 km per hour, आपको cycle की speed, एक घंडे में एक cycle कितनी speed से, कितनी speed, मतलब कितना distance कवर कर रही हूँ, आपको जिवान है 15 km per hour मतलब एक घंडे में एक cycle 15 km distance कवर करती है, यानि कि उसकी speed cycle की ये रही है, then इसका ratio आपने find out करना है to the speed of scooter, scooter की speed से जो की आपकी पास 30 km है per hour, यानि कि एक घंडे में scooter 30 km distance कवर करना है और cycle 15 km distance कवर करना है, okay, obviously बात है scooter cycle की comparison हमेशा सेम टाइम में अगर हम दोनों का देखेंगे, तो scooter जो है को जाज़ा distance कवर कर सकता है, क्योंकि scooter की speed cycle से हमेशा आपको पता है कि ये तेज होती है, तो यहाँ पे आपको यही difference भी दिख रहा होगा तरप से, की 30 km scooter का है और cycle का 15 km तो ratio find out करने के लिए आपने पहले दिखना है 2, 2 के बाद आपके बाद scooter का distance यह है 2 से पहले cycle का दिया, speed of a cycle upon speed of scooter, that's it, आपने ज्यादा को statement नहीं बना गाया है, क्योंकि 1 mark पे ही आपको कोशन आएगा, लेंदी कोशन नहीं आएगा, तो ratio find out काने के लिए आपने के लिए आपने के लिए दरा, speed of a cycle and speed of a scooter, cycle का speed आपके पास कितनी है 15 km, then आपके पास scooter की speed कितनी है 30 km, आप यहाँ पे एक चीफ में आपको बता दो, आप ही हमारे पास km, km units are safe, ठीक है, unit बिल्को safe है, तो कोई problem नहीं है इस कोशन में आप बेरेटरी सीरे से आपने क्या करना है, इनको cancel out करना है, km से km cancel out हो जाएगा, then 15 मांज़े 15, 15, 20, 30, यानि कि 1 upon 2 आया और ratio को हमेशे कैसे लिखते है, इस तरी है, इसको क्या बतते है, is 2, 1, is 2, 2, ओके, यहाँ पे unit same है, प्रब्लम वहाँ पे आती है जब आपको unit अगर same नहीं दी है, सपोज यहाँ पे एक distance आपको km में दे दी होती है, सब्सक्राइब करते है, next motion हमारे पास है, वीडियो को pause करके, ठीक है, आपको सब्सक्राइब का देन हमारे पास का है, आपने next to ratio find out करना B part में यह रिखा है, 5 meter to 10 km, यानि कि 5 meter का 10 km, यहाँ आपको कोई statement नहीं यह बाहने directly आपको दिया है, 5 meter से 10 km में आपको ratio find करना है, तो देखो, हमारे पास 5 meter और 10 km का ratio find out करना है, तो यह units क्या है, different है, तो उनको same बनाएगे, same बनाएगे कि आपको अच्छे से पता है कि 1 km में कितने meter होते है, यह आपको 7th class में करा होगा, 1 km में 1000 meter, है ना, यह बात मच्छे से जानते है कि 1 km में 1000 meter होते है, तो आप देखो, 1 km में 1000 meter होते है, तो यहां पर आपके पास कितना kilometer होते है, 10 km, तो 10 km में कितने हो जाएंगे, 10, आपको पता है, जब आपकी एक pen 5 rupees में आ रही है, तो 5 pen कितने में आएगी, तो आप क्या करते हो, Unitary method के according 5 को 5 से multiply करोगे, आपको पते जाएगा कि मेरी 5 pen 25 rupees में, 55 सा 25, same thing, 1 km में 1000 meter है, तो 10 में कितने होगे? आप 10 से 1000 को multiply करोंगे, 10 x 1000 आपके पास कितना हो जाएगा? 30,000 यह और एक 10 का 0, याई कि आपके पास ये आपके पास बनजाएगा, यानकि 10,000 हो जाएगा, आपके पास कितना हो जाएगा? 10,000, तो आपे गो 10 km को change कर दिये है, फाइल वीटर ऐसी रहा, टेन किलो मीटर आपको चेंज हो गया, टेन थाउसेट मीटर, टेन थाउसेट मीटर, okay, किलो मीटर से मीटर में ला गया है न, ये मीटर में चेंज होगया, ये कैंसल हो गया हैंगी दोरों यूनिट्स, then five पंजब five, five to gent, 10 और साथ में 30 तो हमारा ratio क्या है 1 upon 2,000 है यह जिसको क्या से उपिगे 1 is to 2,000 ओके तो हमारा सिटी पार्ट पर कंप्रीट हो गया next part जिखते है c part में क्या है c part हमारे मास है 50 पैसे to rupees 5 यह आपको given है 50 पैसे to rupees 5 आप यहाँ पे भी देखे यूनिट सेम नहीं है 1 rupees 9 पैसा रूपी और रूपी और पैसे में आप प्रियेशन क्या चानते है आपको पता है 1 rupees में 100 पैसा कीतना मता है 1 rupees में पैसा ठीक है तो आच इस पर रिशु में आप फाइड आप करेंगे तो कैसे फाइड आप करेंगे देखिए 50 पैसा आपने निकाला है 50 पैसे का रुपीज में 50 पैसा उपर आएगा और रुपीज 5 रुपीज इची आ जाएगा आपकर मास अब आपका करेंगे इस रुपीज को आपको रिलेशन क्या पता है रुपीज से पैसे में पता होता है तो आप इस रुपीज को चेंज करते हैं 1 रुपीज में 100 पैसा तो 5 रुपीज में कितना को हो सकते है 5 इंटू 100 पैसे इक्वल टू 500 पैसे आ जाएगा अब तो पास पैसे को मैंने P लिख दिया कंजी कोई मत होना ओके तो ये रेखे 50 पैसे ये अल्रेडी है और मेरा ये 5 रुपीज आप देख सकते हो 500 पैसे में कंपर्ड हो गया है तो ये कितना अगार के पास आंसर 1 ratio 10 ओके हमारे पास question number 1 के 3 parts complete हो चुके है तो अब move करेंगे question number 2 में question number 2 को राने से पहले student please pause the video and note this question number 1 करेंगे करेंगे करेंगे